तो hello guys one second welcome back to my channel VKD vlogs. So guys आप सभी लोग भाई अच्छे होंगे। And guys most demanded video भाई यहाँ पे मैं लेकर आ चुका हूँ कि कंपैरिजन करने वाले भाई यहाँ पे एक नहीं दो नहीं तीन तीन स्कूटी का कंपैरिजन करने वाले कि आपको कौन सा भाई स्कूटी लेना चाहिए, किसमें क्या फ़र्क है एंड क्या क्या आपको मिलता है किस स्कूटी में। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे भाई टॉप मॉडल से, जो कि वहाँ पे आपको दिख रहा होगा Ntorq race XT, then हमारी भाई यहाँ पे race xp और लास्ट में गाइस हमने यहाँ पे लगाया है Ntorq रेस एडिशन। तो आज भाई इन तीनों स्कूटी का हम डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। आपके लिए गाइस कौन सी स्कूटी बेस्ट रहेगी और किसमें कितना ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलता है और किसमें कुछ नहीं मिलता। गाइस ये तीनों स्कूटी जिसका हम गाइस कंपैरिजन करने वाले हैं कि भाई आपको कौन सी स्कूटी इनमें से लेना है। आप लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि भाई आपको कौन सी स्कूटी लेनी चाहिए। तो चलो मैं आपको काफ़ी ईजी कर देता हूँ कि भाई आपके लिए कौन सा बेस्ट स्कूटी रहने वाला। कुछ क्वेश्चन के बस आंसर करने हैं आपको, देन आप खुद ही गाइस फाइनलाइज कर पाओगे कि भाई हाँ ये स्कूटी मेरे लिए अच्छी है, ये अच्छी है या फिर वो टॉप मॉडल अच्छा है। तो सबसे पहले गाइस स्टार्टिंग करते भाई इसको प्राइस को लेके कि आपको कौन सी स्कूटी कितने में आपको देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले बात करें भाई दिल्ली के एक शोरूम के हिसाब से मैं बताऊंगा। सबसे स्टार्टिंग करते हैं टॉप मॉडल से। जो ऑन रोड प्राइस होता है भाई सभी स्टेट भाई अलग अलग हो सकता है। तो दिल्ली की बात करें तो भाई दिल्ली में अभी XT का प्राइस चल रहा है एक लाख पच्चीस हज़ार से लेकर सत्ताईस हज़ार तक आपको टच कर जाएगा और बाकी सभी स्टेट में भाई अलग अलग पड़ने वाले हैं। देन भाई अगले की बात करते हैं यहाँ पे Ntorq race xp लेते तो आपको पड़ती है यहाँ पे दिल्ली में एक लाख पंद्रह से लेकर अट्ठारह हज़ार रुपये आपको पे करना पड़ जाएगा। वहीं पे आप लेते हो अगर रेस एडिशन तो आपको पे करना पड़ जाएगा यहाँ पे एक लाख दस हज़ार से लेकर बारह हज़ार तक आपको पे करना पड़ जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी बड़ा भाई डिफरेंस देखने को मिलता है। कहाँ एक दस की आपको मान लो दस बारह की मिल जाएगी, उसके लिए वहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा एक लाख पच्चीस से लेकर सत्ताईस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको प्राइसिंग देखने को मिलती तीनों स्कूटी का। तो आपको देखना है कि भाई आपके बजट में कौन सी स्कूटी सबसे पहले फिक्स होती है। एंड गाइस आपको डिसाइड करना है कि हाँ मुझे ये चाहिए। ऐसा नहीं है पावर के मामले में स्टार्टिंग में बता दूँ और आखिरी में बताऊंगा, तीनों स्कूटी में आपको 125 सीसी का इंजन मिल जाता है और जो पावर प्रोड्यूस करती है लगभग सेम है। बस यहाँ पे जो मिडल वाली आपकी खड़ी है Ntorq race xp जिसका भाई एक्स्ट्रा पावर है, इसमें बस सिर्फ BHP की बात करें एक का फर्क पड़ता है, वो भी ऑन पेपर है एक का फर्क, बट आप राइड करोगे तो इतना फील नहीं होगा। बस ये है कि पिकअप भाई उसमें है। ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा, बट अभी आप जान लो कि भाई अगर आप लेते हो तो प्राइसिंग क्या रहने वाली तीनों स्कूटी का। तीनों स्कूटी की अलग है, अलग इसलिए क्योंकि भाई इन तीनों में आप लोग देख लो ग्राफिक अलग है, जो इसका डिस्प्ले है रेस जो XT खड़ी पड़ी है उसका एडवांस सबसे फीचर है उसके अंदर, और दोनों स्कूटी में आपको सेम डिस्प्ले मिलता है। तो कुछ प्राइसिंग का ये बात रह गई यहाँ पे। तो चलो अब इंजन का और पावर का आपको डिफरेंस बता देता हूँ कि आप पावर रहने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे रेस XT की। तो यहाँ पे भी आपको 125 सीसी का इंजन देखने को मिलता है जो कि आपको थ्री वॉल्व के साथ मिलता है। 125 सीसी का इंजन है और टॉर्क की बात करें तो भाई यहाँ पे करता है 10.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और BHP की बात करें तो भाई टू बी की पावर प्रोड्यूस करती है। और टॉप स्पीड तो गाइस लगभग सौ हर कोई क्रॉस कर लेता तीनों ही। और यहाँ पे अगली बात करेंगे भाई इसकी पावर को लेके भाई ये भी सेम इंजन के साथ आती है 125 पावर की बात करें तो भाई यहाँ पे जो टॉर्क प्रोड्यूस करती है 10.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करती है। तो यहाँ पे भाई 0.3 न्यूटन मीटर का फर्क है। और बीएचपी की बात करें तो भाई इससे और इससे आपको एक बीएचपी ज़्यादा मिलती है। यहाँ पे जहाँ पे बीएचपी है नाइन पॉइंट कुछ बीएचपी और इसको आपको मिलती है टेन पॉइंट टू बी तो यहाँ पे गाइस देख लो सीधा एक बीएचपी का फर्क है तो आपको फील होगा सिर्फ पिकअप में, टॉप स्पीड में आपको सारी सेम रहने वाली है। और यहाँ पे बात करें तो रेस एडिशन में गाइस बिल्कुल सेम मिलता है जैसा कि XT के साथ मिलता है। गाइस 9.2 bhp की पावर प्लस टॉर्क की बात करें तो 10.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। और इंजन तीनों ही स्कूटी में आपको सेम मिलने वाला है। टायर साइज की बात करें तो भाई टायर तीनों के सेम मिलते हैं, बॉडी का डिजाइन भी बिल्कुल सेम है, बस आपको कलर डिफरेंस यहाँ पे मिलेगा। ये है रेस एडिशन, ये है race xp और ये है race xt का कुछ ग्राफिक। अभी तक भाई आप लोगों ने जितना भी देखा लगभग सेम चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलो अब बात करते हैं कि भाई आखिर डिफरेंस आपको क्या देखने को मिलता है। तो मैं आपको मेनली डिफरेंस बताऊंगा भाई यहाँ पे इसको मीटर को लेके, जहाँ आपको एडवांस वाला मिलेगा जिसके लिए आपको सबसे ज़्यादा पे करना है एक लाख पच्चीस हज़ार से लेकर सत्ताईस हज़ार का पे करना है, तो आपको इसके अंदर मिल जाता है भाई फुली डिजिटल मीटर, जो कि मैं चालू करके दिखाता हूँ। तो ये चेक करो भाई, यहाँ पे दो डिस्प्ले मिलते हैं, एक तो टीएफटी डिस्प्ले और दूसरा भी नॉर्मल कलरफुल डिस्प्ले आपको मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके का आपको डिस्प्ले देखने मिलने वाला है जो कि एडवांस है। काफ़ी चीज़ें इसके अंदर वेदर हो गया, क्रिकेट अपडेट हो गया, बाकी ये सब चीज़ें मुझे काम की नहीं लगती, बट आपको इसके अंदर भाई कुछ आरपीएम मीटर देखने को मिल जाता है, स्पोर्ट मोड हो गया, इसको देखो कैसे है, और बैटरी का वोल्टेज शो करता है। तो ये कुछ चीज़ें एडवांस इसके अंदर है जो कि आपको इसी के लिए पे करना है एक्स्ट्रा, जो कि इसके अंदर डिस्प्ले लगा रखा है। तो आपको अगर ऐसा डिस्प्ले चाहिए प्लस ये नियॉन कलर पसंद आता तो आप इसके साथ जा सकते हो। देन अगर बात करें भाई यहाँ पे डिफरेंस की, race xp का भी गाइस यहाँ पे डिजिटल मीटर देख लेते भाई आपको इसके अंदर भी फुली डिजिटल मीटर मिलता है, बट इसके अंदर गाइस आपको मिलता है ब्लैक एंड व्हाइट। को एक बार इसको चालू करके दिखा देता हूँ, जो कि race xp का यहाँ पे मीटर है। ये देखो आपको सारी डिटेल मिलेगी, बट यहाँ पे आपको पूरा जो डिजिटल मीटर है आपको LCD black and white LCD display में देखने को मिलने वाली है। एज it is same भाई आपको यहाँ पे रेस एडिशन में मिलती है, जो कि यहाँ पे Ntorq रेस एडिशन 125 वाली खड़ी है। इसका भी सेम आपको LCD black and white display आपको मिलने वाला इसमें भी। मेनली यहाँ पे देखा जाए तो भाई डिस्प्ले को लेके सिर्फ आपको डिफरेंस दिखने वाला है race xt में, जो कि भाई एडवांस है, उसी के पैसे है। अगले डिफरेंस की बात करें तो गाइस यहाँ पे आपको मैं बता दूं, जो अगर आप race xt लेते हो तो आपको इसके अंदर सबसे बड़ा एक डिसएडवांटेज है कि आपको इसके अंदर किक का ऑप्शन नहीं मिलता। तो आप ये सोच लो कि भाई ये सीधा सेल्फ पे चलती है, बैटरी पे चलती है, इसका अंदर कोई भी किक नहीं है। अगर ख़राब होती है फिर मुझे भी नहीं पता कैसे स्टार्ट करना है, बट आपको यहाँ पे race xp में किक मिल जाता है और रेस एडिशन में किक मिल जाता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। बट यहाँ पे भाई race xt में नहीं मिलता है। देखो race xp में गाइस यहाँ पे किक लगा पड़ा है, रेस एडिशन में भी किक है वहाँ पे। तो ये चीज़ भाई सबसे मेन डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट करता है कि इसके अंदर आपको भाई किक नहीं मिलता। तो आपको गाइस डिसाइड करना है कि भाई आपकी नीड क्या है, किक चाहिए आपको या फिर नहीं चाहिए। ब्रेकिंग ले लो, इसका सिंगल डिस्क ब्रेक सबको आगे मिलते हैं। रेयर ब्रेक की बात करो सब में भाई अपना जो ड्रम ब्रेक है सेम आता है, डीआरएल हो गया, हेडलाइट हो गया, इंडिकेटर हो गया, सारे चीज़ें लगभग सेम है।
टायर से लेके बैक साइड सीट बात करो, कुछ भी मुझे डिफरेंस यहाँ पे अब नहीं लग रहा है। तो ये थे मेनली दो डिफरेंस, डिस्प्ले को लेकर और इसके किक को लेकर। यहाँ पे एक और डिफरेंस भाई नोटिस हो रहा है सामने से अलॉय व्हील देख के, तो आपको जो race xp वाला एडिशन है उसके अंदर रेड कलर का अलॉय व्हील मिलता है। ये देख लो कुछ इस तरीके का आपको रेड मिलेगा, बैक का भी फ्रंट का भी और बैक का भी आपको दोनों ही टायर भाई रेड अलॉय व्हील मिलने वाले। बाकी आपके जितने भी वर्जन आते हैं सभी में ब्लैक आपको अलॉय व्हील्स मिलती है। तो ऐसे एक और चीज़ यहाँ पे डिफरेंस दिखा देता हूँ, इसका जो किल स्विच है थोड़ा ऑटोमेटिक है, देख लो यहाँ पे ये लिखा पड़ा ना, अगर आप इस पे लगाते हो तो ऑटोमेटिक गाइस ये गाड़ी बंद हो जाती है कुछ सेकंड में, छः सेकंड या फिर दस सेकंड है। बट ऐसा आपको race xp में नहीं मिलता और रेस एडिशन में नहीं मिलता है। नॉर्मल अगर बंद करोगे तो बंद हो जाएगा, ऑटो स्टार्ट नहीं है। और फीचर गाइस यहाँ पे एडवांटेज है race xp के पास, अगर आप इसको पावर मोड शिफ्ट करना चाहते हो, अगर आप इसको पावर मोड में डालना चाहते हो चलते चलते तो भाई आपको सिंपल से क्लिक करना है। यहाँ पे देख लो एक बटन दबाते गाइस इसका पावर शिफ्ट हो जाता है रेस मोड से स्ट्रीट मोड में। सिर्फ ये फीचर मिलता है race xp में, इसके अलावा नहीं आपको मिलेगा race xt में, नहीं रेस एडिशन में। तो कुछ कुछ चीज़ें किसी के पास कुछ है, किसी के पास कुछ है, तो आपको गाइस डिसाइड करना अपने डिमांड के ऊपर कि भाई आपको क्या चाहिए। देन सारी चीज़ें आपके सामने, आप लोग बेटर चॉइस कर सकते हो कि भाई मेरी नीड क्या है। मैंने भाई अपने बेताल को चूज़ किया था गाइस, वहाँ पे race xp को सिंपल सा था भाई, अपना थोड़ा बजट टाइट था तो गाइस मुझे पसंद आ रही थी, बट यहाँ पे भाई दस से पंद्रह हज़ार महंगे थे सिर्फ डिस्प्ले के लिए, तो मुझे उतना वर्थ इट नहीं रहा। सिंपल सी बात है, मेरे पास पैसे नहीं थे। देन गाइस मैं गया सीधा भाई race xp के साथ। तो ऐसा आप सिंपल सा भाई नीड देखो, डिमांड देखो, ऐसा नहीं है कि भाई आपको ये चाहिए ये चाहिए। पावर के बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई कौन सी गाड़ी तेज चलती है, क्या वो रेस में हार जाएगा जीत जाएगा। भाई पावर सबकी सेम है। अगर आप रोड पे उतरोगे ना तीनों गाड़ी लेके, अगर भगाओगे तीनों भाई बगल बगल में रहेगी, ऐसा नहीं है भाई 140 पहुंच जाएगा, 20 पहुंच जाएगा, 10 पहुंच जाएगा, नहीं, तीनों भाई 100 के ऊपर जाती है, 102 3 4 बस ये मैक्स आउट हो जाती है 3 4 5 पे। कभी कभी जाएगी आप 107 भगाइए मैंने वहाँ पे बेताल को xp को, बट मैक्सिमम टाइम रहेगा आपका 100 क्रॉस रहेगा, 102 3 पे ही मैक्स आउट हो जाती है। तो ऐसा कोई सीन नहीं है कि भाई कोई सी स्कूटी बहुत तेज़ है कोई स्लो है, सभी सेम है पावर के मुकाबले मेरे हिसाब से। और राइडिंग एक्सपीरियंस भी आपको सभी में सेम मिलने वाली है। बस सिंपल सा डिफरेंस आपको नोटिस करना है यहाँ पे कि आपको कलर कौन सा पसंद आता है, ग्राफिक किसका पसंद आता है, आपको क्या फीचर चाहिए क्या नहीं चाहिए, ये चीज़ें डिसाइड कर लो। देन गाइज आप कोई सी स्कूटी चूज़ कर ले। तो मैं सिंपल सा बता दूँ, देखो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि आपको क्या चाहिए। अगर आपके पास भाई बजट का इशू नहीं है, मैंने पहले ही बोला था, देन आपको अगर वो मीटर पसंद है, आपको एडवांस चाहिए प्लस कलर वो पसंद है, तो मैं बोलूँगा भाई race xt ले लो। गाइस अगर आपको लगता है कि भाई मेरे लिए एक बी एच पी का भाई पावर मैटर करता है, देन आप जा सकते हो race xp के साथ, जिसके अंदर आपको रेड अलॉय मिल जाएगा। देन आपको चाहिए कि भाई मुझे रेस एडिशन का ग्राफिक पसंद है, मुझे इसका ग्राफिक सही लगता है, पावर तो लगभग सेम ही है, तो आप यहाँ पे ए ले सकते हो। तो गाइस मेनली आपको देखना है कि भाई आपको कौन सा कलर और क्या चीज़ पसंद आ रही है, देन आप इजीली डिसाइड कर दो। पावर को लेकर टेंशन मत लेना कि भाई किस में कितना पावर है, कौन जीतेगा कौन हारेगा। भाई कोई नहीं जीतता, कोई नहीं हारता, सारी चीज़ें सेम है। इस तरीके से बहुत ही सिंपल वे से गाइज आप लोग भाई डिसीजन ले सकते हो कि भाई आपके लिए इन तीनों गाड़ी में से, तीनों स्कूटी में से कौन सी बेस्ट रहने वाली। होपफुली गाइज आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाया हूँ। कुछ छूट रहा होगा भाई तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। बाकी बात करोगे भाई इसके अंदर वाइब्रेशन वाइब्रेशन है या नहीं। हाँ गाइस आपको पता है कि पूरा फाइबर बॉडी तो आपको हल्का हल्का वाइब्रेशन भाई देखने को मिलेगा, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। और इंजन के भी भाई कहीं ना कहीं रनिंग के बाद इसके अंदर जो वाइब्रेशन होता है इंजन में भी आता है, आप सर्विस करवाओगे तो ये सारी चीज़ें भाई इसके अंदर है। आप लोग राइड रिव्यू देख सकते हो इसका भाई किस तरीके से लोगों ने इसका राइड रिव्यू दिया है। प्रॉब्लम्स भी है, बेनिफिट भी है, बस आपको डिसाइड करना है कि आपको इसके साथ जाना है या फिर नहीं जाना, और भी ऑप्शन है देन, वरना आप तीनों में से कोई सी स्कूटी अपने लिए चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैं एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ, तीनों स्कूटी में आपको बूट स्पेस काफ़ी भाई छोटा मिलने वाला है, सेम मिलने वाला है। अगर आप सोचते हो कि एक बड़ा सा हेलमेट रख लो, जैसा कि मान लो अगर आपके पास वेगा का ऐसा हेलमेट है फुल फेस वाला जो कि काफ़ी बड़ा होता है, या फिर आपका हो गया एक्सोर का हेलमेट है, तो ऐसे बड़े हेलमेट आप इसके अंदर तीनों में से किसी भी स्कूटी में नहीं डाल पाओगे। ये चीज़ पहले क्लियर कर लो। आपको इसका डिग्गी खोल के दिखा देता हूँ भाई, जो इसका बूट स्पेस है काफ़ी छोटा आपको मिलता है। तो इसको रखते हैं भाई साइड में। हाँ तो गाइस ये चेक करो भाई, इसका कुछ इस तरीके से बूट स्पेस मिलता है। आप गाइस छोटे मोटे सामान इसके अंदर रख सकते हो। सोचोगे इसके अंदर भाई हेलमेट रख लूँ तो नहीं आएगा, अगर हाफ फेस वाला छोटा हेलमेट डालोगे या फिर जो छोटा वाला होता है उसके अंदर आ जाएगा, बड़े हेलमेट नहीं आते। और एक और चीज़ है मेरे हिसाब से, जो पुराने मॉडल जितने भी आते थे गाड़ी के, अपना रेस एक्सपी हो गया, एडिशन हो गया, सब में लाइट मिलती थी बूट स्पेस का। बट जो अभी के भाई गाड़ी आती है उसके अंदर गाइस आपको जो लाइट यहाँ पे होती है ना, लाइट हटा दी गया। ऐसा नहीं है इसमें से सभी गाड़ी में से Ntorq ने भाई लाइट निकाल दिया है, वरना गाइस आप बाद में सोचोगे कि भाई हमें बूट स्पेस में लाइट नहीं मिला, भाई वो लोग कंपनी से ही हटा दिया, अब लाइट नहीं देते, मुझे नहीं पता क्यों हटा दिया। अभी भी गाइस कोई पॉइंट छूट रहा है या फिर आपका कोई डाउट है आप लोग कमेंट कर सकते हो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। होप गाइस आपको वीडियो पसंद आ पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जाना आपको वीडियो में गाइस क्या अच्छा लगा या फिर नहीं लगा एंड कौन सा फाइनल आपने अपने लिए स्कूटी कर लिया है। तो चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तो guys take care and always keep smile.